नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज इस पुस्तक पर हम चर्चा कर रहे हैं वो गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित एक पुस्तिका है, देवी भागवत की प्रमुख कथाएँ। पुस्तिका का Code सोलह सौ सैंतालीस है, one six four seven. Shrimad Devi Bhagavat संपूर्ण पुराण भी गीता प्रेस द्वारा प्रकाशित है। आप महापुराण की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं वीडियो। पीछे अन्य कुछ पुस्तिकाएँ जो प्रकाशित होती हैं गीता प्रेस से, उनकी कुछ जानकारी दी गई है। मूल्य इसका तीस रुपये है। इनमें से कई पुस्तिकाओं पर वीडियो चैनल पर उपलब्ध है और कुछ पे धीरे धीरे अभी आएंगी। कुल पृष्ठ छत्तीस है कवर पेज मिला के, यानी कि इस पृष्ठ और ये बैक कवर को मिला के छत्तीस पृष्ठ हैं पुस्तिका में। हर पृष्ठ पे बाईं ओर कथा से संबंधित चित्र दिया गया है और दाहिनी ओर कथा दी गई है। तो भगवान विष्णु के हयग्रीव अवतार की कथा जो श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में आती है, उस अनुसार यहाँ कथा दी गई है। फिर मधु कैटभ की कथा दी गई है और संबंधित चित्र बाएं पृष्ठ पे आ रहा है। महामुनि शुकदेव और तत्त्वज्ञानी जनक, इसमें भी कथा जो है बिल्कुल ऐसा नहीं है कि केवल संवाद से ही प्रारंभ हो रही है, लेकिन महामुनि शुकदेव के जन्म से लेकर के फिर किस प्रकार से वो राजा जनक के पास पहुँचे और उनके बीच में जो संवाद हुआ, और अति संक्षेप में यहाँ लास्ट पैराग्राफ में ही तीन चार लाइनों में एक तरह से सार दे दिया गया है, जो उसमें इनके बीच में जो संवाद हुआ था उसका सार दे दिया गया है। भगवती महिषासुर मर्दिनी, इसमें भी महिषासुर के जन्म से संबंधित कथा से लेकर के वध तक की कथा जो है अति संक्षेप में दी गई है। राजा सूरथ और समाधि वैश्य की देवी दर्शन, सत्यवादी महाराजा हरिश्चंद्र की कथा आती है जो श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में है। अलग अलग पुराणों में थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है कथा में, तो इसमें जो आपको कथाएं मिलेंगी वो श्रीमद् देवी भागवत महापुराण के अनुसार मिलेंगी। भगवती सताक्षी देवी या शाकंभरी देवी, शाकंभरी देवी, भगवती दुर्गा नाम का इतिहास, तो वो जानकारी दी गई है कैसे दुर्गा नाम जो है वो आया। उमा हेमवती देवी, इसमें जो हमारी उपनिषद की प्रसिद्ध यक्ष वाली कथा है, वो जो कथा श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में जिस प्रकार से आती है वह कथा दी गई है। परात्पर भगवान श्याम सुंदर एवं मूल प्रकृति राधा, श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में <clears throat> कई अध्याय जो हैं वो भगवान कृष्ण और राधा कृष्ण को समर्पित हैं। और श्रीमद् देवी भागवत महापुराण और श्रीमद् भागवत महापुराण में कई विद्वान जो हैं दोनों में से किसी एक को ही महापुराण मानते हैं, कुछ और दूसरे को उपपुराण मानते हैं। ज़्यादातर श्रीमद् भागवत महापुराण को महापुराण मानते हैं और कुछ जो है दोनों को ही बोलते हैं कि दोनों प्रथम खंड और द्वितीय खंड है, एक ही महापुराण है। श्री कृष्ण के वामांश से प्रकट राधा और श्री कृष्ण के द्वारा सृष्टि रचना, ये दो पृष्ठों में यहाँ ये कथा दी गई है। फिर त्रिदेवों द्वारा भगवती की आराधना और रावण के वध का वरदान, यहाँ जो राम कथा जिस रूप में आती है श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में, तो उसका एक तरह से वर्णन है अति संक्षेप में एक ही पृष्ठ में। श्री भ्रामरी देवी की कथा, यहाँ पर जो अरुण नामक दैत्य था उसके वध की कथा आती है, उसके जन्म से लेकर उसके वध तक की कथा। इंद्र दर्पहारिणी भगवती आदिशक्ति, इंद्र के ओ क्षमा करिएगा, इंद्र दर्पहारिणी भगवती आदिशक्ति, यहाँ पर यहाँ वो यक्ष संबंधित कथा आती है केन उपनिषद की। मैंने यहाँ उमा हेमवती देवी में बोल दिया था। ये तो आ, जब देवताओं ने प्रार्थना करी थी आ, कि आप पार्वती रूप में अवतार ग्रहण करें, आ, उस उसकी कथा यहाँ उमा हेमवती देवी में है। इंद्रदर्पहारिणी में यक्ष वाली कथा है जो उपनिषद की कथा है। श्री भुवनेश्वरी देवी तथा उनका परमधाम मणिद्वीप, यहाँ मणिद्वीप का भी विस्तृत वर्णन आता है श्रीमद् देवी भागवत महापुराण के अंत के शायद एक अध्याय में या एक से अधिक अध्याय में, बट काफ़ी विस्तृत वर्णन आता है। तो यहाँ उसी से प्रभावित जो है यह एक पृष्ठ में उसका वर्णन किया गया है और संबंधित चित्र दिया गया है बाएं तरफ से। गायत्री महिमा का भी बहुत प्रतिपादन है श्रीमद् देवी भागवत महापुराण में, यहाँ गायत्री महिमा। और <clears throat> अंतिम जो कथा है इसमें त्रिलोको त्रिलोको त्रिकालोपास्या भगवती गायत्री, प्रातःकाल, मध्याकाल और सायंकाल की आधीश्वरी भगवती गायत्री है। देवी गायत्री की नित्य संध्या काल में उपासना ही संपूर्ण वेदों का सार है। भगवती गायत्री की त्रिकाल संध्या में उपास्य यही त्रिशक्ति इच्छा, क्रिया और ज्ञान की परिचायिका है। ब्राह्मी, वैष्णवी तथा गौरी रूप में यही सृष्टि पालन और संहार कर रही है। तो उन्हीं का यहाँ पे महात्म्य का वर्णन किया गया है। तो कुल इसमें सत्रह कथाएं, अठारह कथाएं हैं। तो यहाँ पे ये पुस्तिका समाप्त होती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।